नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं india tv. हमारी ये खास पेशकश शुरू होने जा रही है। 2024 के महासंग्राम के लिए अब सिर्फ 250 दिन बचे हैं। कौन आगे है, कौन पीछे है, कौन जीतेगा देश, कौन जीतेगा उत्तर प्रदेश, ये सारे बड़े सवाल हमारे सामने हैं। देश में bjp 350 प्लस की बात कर रही है, यानी अब की बार 350 पार, ये नारा दिया है। वहीं यूपी में bjp ने तय किया है मिशन 80। सामने विपक्ष नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक चक्रव्यूह रचने की तैयारी कर रहा है। विपक्ष की कोशिश है bjp के हर उम्मीदवार के सामने संयुक्त विपक्ष का केवल एक उम्मीदवार लड़े, जैसा 2019 में यूपी में हुआ था। मतलब bjp को 50% वोट की लड़ाई लड़नी पड़े। विपक्ष 2019 जैसी कोशिश करना तो चाहता है, लेकिन 2019 का यूपी का नतीजा भी जानता है। यूपी में महागठबंधन मोदी के रथ को नहीं रोक पाया था, तो 2014 में ऐसा क्या खास हो जाएगा? आज सबसे पहले हम बात करेंगे यूपी की ही, जहां मोदी के साथ अब योगी का नाम भी जुड़ चुका है। आइए आपका परिचय हमारे मेहमानों से करा दें। सबसे पहले तालियों के साथ स्वागत कीजिए राजकुमार भाटी जी हमारे साथ हैं samajwadi party से। भाटी साहब स्वागत है आपका। अजय उपाध्याय जी congress पार्टी से हमारे साथ हैं। उपाध्याय साहब स्वागत आपका भी। हमारे साथ शांतनु गुप्ता जी हैं, लेखक हैं और यूपी के यूपी में एक, एक एक्सपर्ट के तौर पर आप इनको देख सकते हैं। छह किताबें लिख चुके हैं। योगी आदित्यनाथ के ऊपर इन्होंने तीन किताबें लिखी हैं, उनके काम से प्रभावित भी हैं और जनता को उनके काम बताते भी हैं। अजय आलोक जी भारतीय जनता पार्टी से हमारे साथ बस किसी भी पल अब जुड़ने जा रहे हैं। सबसे पहले एक नजर डालते हैं कि यूपी में अब किस किस्म के सियासी समीकरण बन रहे हैं। bjp पर हमेशा यह आरोप लगता रहा कि वो अपने सहयोगियों का साथ नहीं, का ध्यान नहीं रखती। जो जो उसके साथ जुड़ा, छोटी पार्टियों को bjp ने या तो खत्म कर दिया या वो उसके साथ नहीं रही। लेकिन यूपी में क्या हो रहा है ये आपको हम दिखाते हैं। एक नजर यूपी में कैसे सेनाएं तैयार हो रही हैं दोनों धड़ों की, उस पर एक नजर डालते हैं। उत्तर प्रदेश में अभी ताजा खबर यह है कि सुभाषपा के अध्यक्ष om prakash rajbhar, जिन्होंने योगी आदित्यनाथ के साथ मुलाकात की है, वो एक बार फिर bjp के साथ आ सकते हैं 2024 चुनाव से पहले। अगर ऐसा होता है तो ये bjp के लिए एक बड़ा प्लस होगा। तो ये फिलहाल एनडीए और विपक्ष वो आपके सामने है तस्वीरों में। bjp के साथ अपना दल है, निषाद पार्टी है, ये पहले से है, और अब सुभाषपा यानी om prakash rajbhar की पार्टी जुड़ सकती है पूर्वांचल में, जिनका बड़ा प्रभाव है। अभी तक गठबंधन की बात हो रही है, लेकिन 2019 जैसा एक्सपेरिमेंट क्या एक बार फिर यूपी में होगा, अभी फिलहाल कहा नहीं जा सकता। फिलहाल आप इन चेहरों को अलग-अलग ही लड़ते हुए देखें। samajwadi party के साथ जरूर rld है और अपना दल कमेरावादी है। बसपा ने कुछ साफ नहीं किया, हालांकि कुछ महीने पहले एक स्टेटमेंट आया था कि वो सभी चुनाव में अकेले लड़ेंगी। congress पार्टी भी इस बार किसी गठबंधन में फिलहाल नहीं है, लेकिन ये तस्वीर बदल सकती है जब 23 तारीख को पटना में बैठक होगी, जहां सारे विपक्ष के नेता मौजूद होंगे और वो कोशिश करेंगे कि bjp के खिलाफ 2024 के लिए कोई गठबंधन तैयार किया जाए। भाटी साहब, शुरुआत आपसे करना चाहते हैं चर्चा की। bjp ने दिया है मिशन 80, अब मिशन 80 सुनकर के उतनी हैरानी नहीं होती क्योंकि ये तिहत्तर और चौसठ ये छू चुके हैं 2014 और 2019 में। इस बार ऐसा क्या खास करने जा रहा है विपक्ष?
नहीं, मैं बिल्कुल इस बात से सहमत हूँ। राजनीति में कुछ भी संभव है, कुछ असंभव नहीं होता राजनीति में। लेकिन यूपी में तो इन्होंने मिशन 80 दिया है। आप देश के स्तर पर बता रहे थे कि अब की बार इन्होंने नारा दिया है, अब की बार साढ़े तीन सौ पार।
साढ़े तीन सौ पर।
2019 में bjp का नारा था अब की बार 400 पार। यानी ये खुद मान रहे हैं कि पहले जैसा रिजल्ट इन्हें नहीं मिलेगा। अब पिछली बार 280 के आसपास शायद bjp कितनी थी, 280 के आसपास है, दो सौ बयासी,
दो सौ बयासी। दो सौ बयासी चौदह में थी, तीन सौ तीन थी 2019 में।
हाँ तो 300 मान लें।
और एनडीए के साथ 320 के ऊपर।
तो जब 400 पार करके 300 पे आ गए थे, अब साढ़े तीन सौ पार करके कितने पे आएंगे, यानी 50 सीट तो कम से कम घटेंगे।
या तो साढ़े तीन सौ अपनी कह रहे हैं ना,
और हमारा मानना यह है, मेरा नहीं, जो भी गंभीर राजनीतिक विश्लेषक हैं उन सबका ये मानना है कि अगर भारतीय जनता पार्टी की 100 सीट कम हो जाती हैं गठबंधन की, आरजे उसकी जो जो एनडीए की, तो फिर भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं बनती है।
नहीं वो बहुत बड़ा अगर है ना, लेकिन वो अगर वो होगा कैसे?
और 100 सीटें, हाँ नहीं नहीं मैं बता दूँ, 100 सीटें हमें कम होती दिख रही हैं। अगर आप स्टेट वाइज आप देखेंगे, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और कर्नाटक में जिस तरह इन्होंने तिकड़मों से और संवैधानिक संस्थाओं को दुरुपयोग करके रुपए खर्च करके विधायक खरीद खरीद के तीनों चुनी हुई सरकारें गिराई, मध्य महाराष्ट्र की भी, मध्य प्रदेश की भी और कर्नाटक की भी, तीनों के जनमानस में तगड़ी रिएक्शन है। जिस तरह बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar को अपमानित करके अलग होने के लिए विवश किया गया और मुद्दों पर लड़ाई हुई, nitish kumar सामाजिक न्याय में विश्वास रखते हैं, वो सामाजिक न्याय की मांग उठा रहे थे, भारतीय जनता पार्टी सामाजिक न्याय की विरोधी है।
जी
और इस चुनाव में, ये भी मैं जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूं सौरभ जी, आप बहुत सजग पत्रकार हैं, इस चुनाव में सामाजिक न्याय का मुद्दा एक महत्वपूर्ण मुद्दा बनने जा रहा है, जो अभी से चर्चा में है। ओबीसी के साथ हर स्टेट में अन्याय, जहां जहां bjp की सरकार है, जैसे उदाहरण के तौर पर, केवल आरोप नहीं है, उत्तर प्रदेश हाईकोर्ट का यह फैसला है कि उनहत्तर हजार शिक्षक की जो भर्ती हुई थी उसमें ओबीसी के अठारह हजार पद bjp की सरकार ने बेईमानी करके हड़प लिए। ये हर जगह शिकायतें हैं।
ठीक,
पीछे ऐसी कई भर्तियां हुई हैं, सरकारी भर्तियां, जिनमें ओबीसी की मेरिट जनरल से ऊपर गई है।
ये एक विषय आप बता रहे हैं, मैंने तो अभी आपने चार राज्यों का नाम लिया जहां इनके खिलाफ माहौल बना, आपने चार स्टेट्स का नाम लेके बताया, उसमें यूपी नहीं आपने नाम लिया।
नहीं नहीं, एक एक महत्वपूर्ण विषय है, एक महत्वपूर्ण, बाकी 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 थोड़ा सा अगर और समय दें, केवल आधे मिनट और दें, जो ये झूठे दावे और झूठी घोषणाएं करते हैं उनकी असलियत लोगों तक अब जा पहुंच रही है। मैं थोड़े से दो तीन पॉइंट बता देता हूं उत्तर प्रदेश के, शॉर्ट में बिल्कुल।
थोड़ा शॉर्ट में बताइएगा, फिर आगे बात कर लेंगे लंबी।
2017 में सरकार बनी, माननीय योगी जी ने किसान समृद्धि आयोग का गठन किया और कहा है किसानों की आय बढ़ाने के लिए काम करेगा। 17 से आज तक उस आयोग की एक मीटिंग नहीं हुई, एक भी मीटिंग।
अभी पीछे एक इन्वेस्टर समिट हुई है लखनऊ में, जिसमें दावा किया गया कि 44 लाख करोड़ के एमओयू साइन हुए हैं। ऐसी एक एक इन्वेस्टर समिट 2018 में हुई थी, उसमें 4 लाख करोड़ का दावा किया गया था। इन्वेस्टमेंट कितना आया? कुल उनतालीस हजार करोड़। ये सतीश महाना जी ने विधानसभा में जवाब दिया था, मेरा वो जवाब नहीं है। और उसमें खर्चा कितना किया था इन्होंने इन्वेस्टर समिट पे? 650 करोड़।
ठीक है।
और इसी तरह अन्य जो घपले घोटाले खुल रहे हैं, पीडब्ल्यूडी में घोटाला खुला, महिला विकास विभाग में खुला, स्वास्थ्य विभाग में खुला, जल शक्ति मंत्री में खुला, दवा में घोटाला स्वास्थ्य विभाग का, परीक्षा घोटाला, परीक्षाओं के कितने पेपर आउट हुए हैं।
अच्छा चलिए ठीक है।
ये नौजवान बैठे हैं, हर परीक्षा का पेपर आउट हुआ यूपी में।
अब आपका कहना है कि ये सारे मुद्दे जो हैं जमा हो गए हैं, अब अब विपक्ष एक हो ना हो, इन मुद्दों के इन इन ये मुद्दे ही काफी हैं bjp का ग्राफ डाउन करने के लिए।
ये सारे मुद्दे हैं। हाँ, और पुलिस का उत्पीड़न, एक वाक्य लास्ट, एक लास्ट वाक्य, पुलिस का उत्पीड़न। अभी कानपुर में एक व्यापारी से 50 किलो चांदी लूट ली गई और वो सीसीटीवी फुटेज में लुटेरे आ गए और चांदी इंस्पेक्टर के घर से बरामद हुई।
ठीक है, मैं तो इतनी सी बात आपसे की थी। देखिए मुद्दे तो आपके पास बताने के लिए एक हजार होंगे, दो घंटे चार घंटे कम पड़ेंगे।
ये हाल यूपी का हो गया है। जी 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 जी।
ऐसी में bjp को कहूं भी अपनी उपलब्धियां बता दो, ये दिन भर गिनाते रहेंगे। आप कह रहे हैं कि गठबंधन हो या ना हो, इस बार bjp नीचे आने जा रही है, सौ सीट देश में नीचे आएगी, यूपी में कितना नीचे आएगी ये बता दीजिए बस एक एक वाक्य में।
यूपी में तो हमारे नेता ने घोषणा कर दी कि हम 80 सीट जीतने के लिए लड़ेंगे और कोशिश करेंगे bjp को जीरो पर पहुंचा दें।
हम्म अच्छा, आप मतलब आप भी अस्सी जीतने के लिए, लिए लड़ रहे हैं।
यस।
अजय आलोक जी आ चुके हैं, bjp से स्वागत करना चाहते हैं अजय आलोक जी का। देखिए आपका मिशन एट्टी है यूपी में, उन्होंने पहले से तय कर रखा है अस्सी, तो बाकी पार्टियां कीर्तन कर रही हैं।
हाँ, हम लोग यही स्टूडियो में बैठ के आपके साथ गपशप करेंगे, ये अस्सी ही जाएंगे। मुंगेरी लाल के हसीन सपने देखने दीजिए। लगातार चौदह, सत्रह, उन्नीस, बाईस सब देखने के बाद भी हश्र समझ में नहीं आता है। अरे परसेप्शन पे जाता है। आपका परसेप्शन क्या था जब आपकी सरकार थी? सपा की हो चाहे बसपा की हो, यूपी का क्या हाल था, इसी नोएडा का क्या हाल था, मैं दूर नहीं जा रहा हूं, लखनऊ बाद में चलेंगे। यहाँ नोएडा में छह सात बजे के बाद कोई निकल पाता था? ये कह रहे पुलिस का उत्पीड़न, पुलिस का उत्पीड़न।
ओहो, अच्छा,
अरे पुलिस तो आज वो काम कर रही है जिससे हर यूपी वाले की हौसला बढ़ा है और पुलिस में विश्वास बढ़ा है।
निकलता नहीं था कोई।
आज क्रिमिनल्स कहाँ हैं? या तो जेल में या यूपी से बाहर। यही परेशानी है इनको कि क्रिमिनल यूपी से बाहर क्यों चला गया, क्रिमिनल जेल में क्यों चला गया। एक अतीक अहमद की हत्या हो जाती है तो उस पर इन लोगों की लगता है कि इनका छाती फट गया हो, एक से एक डायलॉग्स आने लगते हैं, एक से एक नया सामाजिक रेवोल्यूशन शुरू हो जाता है कि उत्पीड़न हो रहा है। एक आदमी जाके बैठ के अमेरिका में बोलता है मुसलमानों का उत्पीड़न हो रहा है, एक आदमी यूपी में रोज दिन कहता है कि उत्पीड़न हो रहा है। अरे एक परसेप्शन बदला है, समाज का माहौल बदला है, एक विकास की आस जगी है। इतने एक्सप्रेसवे बन रहे हैं, इतने हाईवे बन रहे हैं, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ रही हैं, यूथ में कॉन्फिडेंस बढ़ा है। योगी जी के नेतृत्व में यूपी ने जितना काम किया है उतना अगर अखिलेश किए होते तो आज ये हालत नहीं होती। तो इसीलिए इनको जो भी अपना मुंगेरी लाल के हसीन सपने देखने दीजिए।
दस सेकंड सौरभ जी चाहूंगा, केवल दस सेकंड।
गठबंधन या नहीं गठबंधन, गठबंधन या नहीं गठबंधन पता नहीं। दो लड़के पहले भी गठबंधन कर चुके थे, क्या हश्र हुआ हमने भी देखा। दूसरे लड़के बगल में खड़े हैं आपके। अब बुआ भतीजा के बारे में तो कुछ बोलने की बात ही नहीं है। बुआ बारह पे रह गई, ये पांच पे रह गए।
तो इनका गठबंधन का हश्र क्या होता है वो सब देख रहा है। और अब आने वाले चुनाव में 24 में मोदी जी के नेतृत्व में यकीन मानिए कि 80 में 80 रहेगी, कोई शक नहीं है, कोई शुबा नहीं है।
जी। अच्छा, आप में से कितने लोग उत्तर प्रदेश में से हैं, यूपी के रहने वाले हैं? तो यूपी सब समझते हैं ना, तो जो भी कुछ आपको लगे कि कोई भी नेता जो है कि उसकी बात में सच्चाई नहीं है तो बता दीजिएगा आप, माइक आपके पास पहुंच जाएगा, आप हाथ उठाएंगे माइक आपके पास आ जाएगा।
मैं मैं जवाब देना चाहूंगा बहुत संक्षेप में।
हाँ नहीं, हाँ।
डॉक्टर अजय आलोक ने ये ठीक कहा कि परसेप्शन परसेप्शन बढ़ाने में तो ये माहिर हैं, लेकिन जो ये कह रहे हैं, देखिए जो सही में मजबूत आदमी होता है जितनी ताकत उसे आती है उतना विनम्र होता चला जाता है। इन्होंने दो चुनाव क्या जीत लिए, इतना घमंड आ गया कि विपक्ष को तो कुछ समझ ही नहीं रहे।
दो नहीं चार,
दो चुनाव कितने साल के बाद कोई जीती पार्टी यूपी में?
आपकी दो चुनाव यूपी में आपने जीते हैं, सत्रह और बाईस।
दो नहीं चार, चार चार चार,
यूपी में चुनाव ही दो हुए हैं जब से।
सत, अरे सत्रह और बाईस,
चौदह
अच्छा ठीक है,
सत्रह बाईस ही मान लीजिए।
उन्नीस नहीं लड़े
नहीं फिर तो
चौदह उन्नीस भी जोड़िए ना।
चौदह उन्नीस अर्बन पंचायत, उसमें भी हार गए आप, उसमें भी हार गए, उसमें भी हार गए आप,
ये भी स्थानीय निकाय भी जोड़ लो, फिर तो कोऑपरेटिव सोसाइटी भी जोड़ लो, फिर तो कमेटियों
नहीं नहीं भाटी साहब,
उसमें भी तो हार गए आप।
के भी जोड़ लो, आर भी जोड़ लो।
भाटी साहब, भाटी साहब, भाटी साहब, अब ठीक है आप इन पर आरोप लगाइए, अहंकारी हो गए हैं, लेकिन भाई दो चुनाव विधानसभा के जीतने योगी जी ने लगातार जीते, कितने बरस बाद हुआ ये, कितने दशक बाद हुआ?
नहीं नहीं, मैं मैं उसका जवाब देना चाह रहा हूं केवल। हाँ, यही तो मैं कहना चाह रहा था।
हम्म
91 में पूर्ण बहुमत की सरकार बनी थी भारतीय जनता पार्टी की, उसके बाद लगातार चुनाव हारते हुए हारते हुए हारते हुए छियानवे में जोड़ तोड़ से थोड़े दिन के लिए बना ली थी।
हम्म
उसके बाद पहली बार 2017 में बहुमत मिला और उसमें इतना घमंड आ गया। हमने तो कभी नहीं कहा कि bjp खत्म हो गई है या bjp मुंह दिखाने लायक नहीं है या bjp को बोलना नहीं चाहिए। हम हार गए तो क्या हम बोलेंगे नहीं जनता के मुद्दों पे? हम विपक्ष है। और माफ कीजिए, 2022 के चुनाव में हमें 125 सीटें मिली और 3 करोड़ से ज्यादा वोट मिला। अगर ये कमजोर समझ के गलतफहमी में रहे तो रह जाओ, हम अपना इस बार अपनी ताकत दिखा देंगे।
अच्छा चलिए, congress पार्टी से अजय जी हमारे साथ हैं। अजय जी यूपी की बात कर रहे हैं, यूपी में राहुल गांधी जी अमेठी से चुनाव हार गए, एक सीट आप पाए थे 2019 के चुनाव में। सबसे पहले तो एक सवाल ये जनता के मन में कि क्या 19 जैसा कोई गठबंधन बनेगा जिसमें आप भी शामिल होंगे? अभी 23 तारीख को सारी पार्टियां मिलने वाली हैं, क्योंकि इनका रिकॉर्ड ये बता रहा है महागठबंधन हुआ 2019 में, किसान आंदोलन भी माना जा रहा था कि इनके खिलाफ जाएगा, इस बार ऐसी कोई चीज नहीं है, तो फिर गठबंधन जरूरी है या नहीं?
देखिए, उत्तर प्रदेश की राजनीति और देश की राजनीति की सच्चाई है कि गठबंधन तो होना ही चाहिए। यदि गठबंधन होगा तो समान विचारधारा के लोग एक साथ आएंगे, एक मंच पर आएंगे और एक मंच पर जब आएंगे तभी जाकर भाजपा की जो सच्चाई है वो सच्चाई सबके सामने, आम जनता जनमानस के सामने आएगी। भाजपा अकेले नहीं लड़ रही है, इस बात को सबको समझना चाहिए। भाजपा के साथ ईडी मीडिया है, ईडी है, गोदी मीडिया है, गोदी पार्टियां भी हैं उनके साथ बहुत सारे, और वो सब मिल करके चाहते हैं कि पूरे देश में भ्रम फैलाना, और भ्रम के कारण ये सारी चीज़ें चली है। सबको पता है पुलवामा के शहीदों पर क्या हुआ, आज तक उसकी जांच नहीं हुई, उसकी विधवाएं उनके बच्चे मांग करते रहे और ये चुनाव जीत करके उस पर क्या क्या हुआ। अभी सतपाल मलिक साहब ने सच्चाई को भी व्यक्त किया, लेकिन गोदी मीडिया इस देश में नहीं दिखा पाई। किसानों के साथ जो अत्याचार हुआ, उसका भी हाल सबने देखा है। जिस तरह से महंगाई बेरोजगारी से लोग त्रस्त हैं, ये मुद्दे हैं और ये जनता के मुद्दे हैं, इसका पर्दाफाश जनता जरूर करेगी समय पर।
सौरभ जी।
नौजवान यहाँ बैठे हैं, रोजी रोजगार जब ये मार्केट में जाएंगे, अभी ये जर्नलिज्म के छात्र हैं, अलग अलग चीज़ों की पढ़ाई कर रहे हैं, मैं प्रोफेसर हूँ इसलिए इस बात को कह रहा हूँ। जब आप क्षेत्र में जाएं तो देखें क्या जॉब मार्केट का हालत है। जॉब मार्केट श्रिंक कर गया है, एकदम कमजोर हो गया है, सबको पता है। कैसे लोगों की रोजी रोजगार कम हुई है, बारह करोड़ लोगों का रोजगार खत्म हुआ है, सत्ताईस करोड़ लोग गरीबी रेखा के नीचे आए हैं और चौरासी प्रतिशत लोग जो आप जैसे लोग काम करने वाले लोग हैं, उनमें भी बहुत सारे लोगों की आमदनी कम हुई है।
जी।
ये सच है, ये सच है।
लेकिन इस सब के बावजूद आप मानते हैं कि इस सब के बावजूद मानते हैं यूपी हो या देश हो, गठबंधन जरूरी है इन्हें हराने के लिए।
नहीं, गठबंधन इसलिए जरूरी है कि लोकतंत्र में जो वोटों का इक्वेशन है, जनता के बीच जब आप जाएंगे तो वैकल्पिक एक कार्यक्रम देना होगा। अभी हम विपक्ष में हैं और विपक्ष यदि मजबूत होगा, जब वैधानिकता होगी, जब उसमें विश्वसनीयता बढ़ेगी, तब लोग जो यहाँ बैठे हैं, जनता जो देश में देख रही है, वो हमको हमारे साथ आएगी।
मतलब अभी तक विश्वसनीयता नहीं है, अभी तक विश्वसनीयता नहीं है विपक्ष में।
नहीं, देखिए देखिए इस सच्चाई को स्वीकारना होगा। लोकतंत्र में हम अहंकारी नहीं हैं कि बस मोदी नामा हम जपते रहें या, या राहुल जी का भी नामा हम नहीं जपते। हम तो स्पष्ट बात है कि लोकतंत्र में जनता मालिक है और जनता जो निर्णय देती है उसकी बुद्धिमत्ता पर मैं प्रश्न नहीं करता। जनता ने इससे पहले निश्चित तौर पे मोदी जी को यदि दिया है तो उनकी कुछ चीजों को देखा, लेकिन यह भी सच है कि जिन इच्छाओं पर, जिन भरोसाओं पर दिया था, चाहे रोजगार का मुद्दा था, चाहे महंगाई का मुद्दा था, वो मुद्दे ये लोग नहीं कर पाए हैं।
अच्छा, शांतनु जी से पूछ लेते हैं, मैं आ रहा हूं, अजय जी आ रहा हूं।
और जनता इस बात को सच, दस सेकंड दे, सिर्फ दस सेकंड सौरभ जी, सिर्फ दस सेकंड, ज्यादा नहीं लूंगा मैं, दस सेकंड सिर्फ, इसके बाद इन्हीं को मौका दीजिएगा।
ये तो आप तो यूपी में घूमते हैं, यूपी के ऊपर आपने बहुत काम किया। अजय जी मैं आ जाऊंगा एक बार। अच्छा बोलिए बोलिए।
जो लोग मोदी नामा जप रहे हैं, ये देश की जनता इस सच्चाई को अब समझ गई है कि ग्राउंड में चीजें खत्म हो गई है और विपक्ष का काम इन लोगों को एक्सपोज करना है। हम ईमानदारी से कर रहे हैं। हाँ, कुछ गोदी पार्टियां जरूर है जो सहयोग कर रही है।
ठीक,
उत्तर प्रदेश की बात थी, तीन जगह जब हम साथ थे तो गोरखपुर जैसा सीट, वही जोगी जी का सीट था जो हार गए थे, फूलपुर हार गए थे, कैराना हार गए थे।
हाँ ठीक है, तो हरा सकते हैं।
यदि हम एक साथ आएंगे तो सौ प्रतिशत है कि ये हारेंगे और दो हज़ार
चलिए शांतनु, शांतनु, शांतनु
जी सौरभ।
जो चौबीस की लड़ाई है वो अलग होगी।
देखिए, उनका वो साफ कह रहे हैं कि गठबंधन जरूरी है, इतना तो उन्होंने ईमानदारी से स्वीकार किया। 19 के नतीजे के बावजूद उनको लगता है इस बार परिस्थितियां वैसी नहीं है, जमीन पर बहुत नाराजगी है, लोगों में आ, लोग बड़ी दुश्वारियां महसूस कर रहे हैं, गठबंधन हो जाएगा तो मोदी जी हारेंगे।
देखिए, हर प्रवक्ता का अपनी पार्टी को डिफेंड करना चैनल पे बिल्कुल लाजमी है। अगर आप पिछले बार का डेटा देखें 2019 का, तो करीब अड़तीस परसेंट, सैंतीस पॉइंट पाँच परसेंट वोट भाजपा को पूरे देश में मिला था और भाजपा को उत्तर प्रदेश में 49.98 मतलब ऑलमोस्ट 50 परसेंट वोट मिला था। तो अगर ये सब मिल भी जाते हैं तो पचास इक्यावन में तो first past the poll system में आप चुनाव निकाल ही लेंगे। और एडवांटेज सबसे बड़ी अखिलेश है। अखिलेश जैसी पार्टी में आए तो भाजपा को जैसे राहुल गांधी से पूरे देश में फायदा होता है, वैसे अखिलेश से उत्तर प्रदेश में फायदा होता है। मैं गिनाता हूँ, 2014 का, 2012 में अखिलेश ने पार्टी की कमान ली, चाचा पिताजी को बाहर धक्का देके निकाल दिया। 2014 का चुनाव हारे, 2015 में अर्बन का चुनाव हारे, 2017 में असेंबली का चुनाव हारे, 2019 में फिर से गठबंधन किया, फिर से चुनाव हारे, 2021 में कोरोना की वेव के बाद जब लगा कि यूपी थोड़ा लड़खड़ा, फिर भी फिर भी पंचायत का चुनाव हारे, 2022 में असेंबली का चुनाव हारे और 23 में अभी भी फिर अर्बन के चुनाव हुए हैं, एक आध सीट जीते तो वो भी हार गए। 17 की 17 एक नई म्यूनसिपल बनी, वो भी जीत गई भाजपा।
तो मेरे ख्याल से उत्तर प्रदेश में ना तो इधर कोई अपोजिशन स्ट्रांग है, और जिस तरह से काम हो रहा है उत्तर प्रदेश में, चाहे वो नेशनल समिट हो, चाहे वो एक्सप्रेस वे हो, मतलब आपको मैं फ्लाइट्स की बताता हूँ, 25 कनेक्शंस थे उत्तर प्रदेश में 17 से पहले, इस समय 100 कनेक्शन उत्तर प्रदेश से आने जाने के लिए। एक्सप्रेस वे आप मीडिया वाले लोग हैं, अपने जो फील्ड के रिपोर्टर उनसे पूछिए, आप उत्तर प्रदेश में कहीं पहुंच जाइए, बिल्कुल सुगमता से आपके रिपोर्टर बिल्कुल एंड तक जाते हैं, वापस आते हैं। तो जब इतना आसान हो जाता है, जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस 12 या 13 पे था उत्तर प्रदेश का, हम सोच भी नहीं सकते थे कि उत्तर प्रदेश 1 या 2 पे आ जाएगा। उत्तर प्रदेश केवल गुंडागर्दी में 1 या 2 है। जब हम उत्तर प्रदेश से बाहर जाते थे तो एक, एक मानसिकता आती थी कि अरे बैंगलोर में जा रहे हैं, हैदराबाद में आ रहे हैं, उत्तर प्रदेश के बताएंगे हम दिल्ली के हैं या पास के हैं। अब आप गर्व से कहते हैं कि हम उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश अब ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में नंबर 2 पे रहता है, नंबर 1 पर रहता है, नंबर 3 पर रहता है, इकोनॉमी में नंबर 2-3 पर रहता है। वो महाराष्ट्र के साथ, वो तमिलनाडु के साथ, जो इंडस्ट्रियलाइज स्टेट है बहुत समय से पहले से, उनसे कंपीट करता है। तो आप चैनल पर अपनी पार्टी को डिफेंड करने के बोलेंगे, वो आपका डे जॉब है, लेकिन जनता देख रही है, उसने सारे सातों आठों चुनाव जितवा दिए, 50% वोट शेयर ले आई, जो बिल्कुल एक डेडली वोट शेयर है।
ठीक।
तो मुझे नहीं लगता कुछ भी बढ़ने वाला है।
भाटी साहब कह रहे हैं यूपी बेहाल है। आपने यूपी की, यूपी में जो जो काम है उतनी खूबियां गिनाई है। मैंने पूछा था यहाँ यूपी से कितने लोग हैं, यूपी में काम हुआ आप लोग मानते हैं? आप लोगों को लगता है यूपी में काम हुआ है? अच्छा, कोई कोई सवाल है आप लोगों का किसी से, कोई कमेंट करना चाहता हो तो बताइएगा आप लोग। चलिए ठीक। अजय आलोक साहब, देखिए
दो बातें इन्होंने कही congress के मेरे मित्र ने। इन्होंने पुलवामा का जिक्र किया कि पुलवामा के शहीदों के साथ अन्याय हुआ। पुलवामा के बाद क्या हुआ? पुलवामा के बाद यह हुआ कि पाकिस्तान में घुस के मारा हमने, जो आज तक आपने नहीं किया था। बंबई बम धमाकों के बाद देखिए, देश का एक शौर्य होता है, देश की अपनी इज्जत होती है और उसके साथ कॉम्प्रोमाइज कभी नहीं होना चाहिए। मुंबई बम धमाकों के बाद जब हमारे सेनाध्यक्ष गए थे प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के पास ये कहने कि पाकिस्तान को माकूल जवाब देने के लिए भारतीय सेना तैयार है, रोक दिया गया, ये करने की जरूरत नहीं है, ये हम नहीं करेंगे, चुनाव आने वाले। क्या मतलब है इसका?
देखिए,
आपने दूसरी बात कही, समान विचारधारा वाले दल आएंगे साथ में। बिल्कुल समान विचारधारा है भाई, परिवारवाद और करप्शन कौन साथ में आ रहा है? आज जो तेईस की बैठक हो रही है, जरा नाम शुरू करता हूं मैं। congress पार्टी परिवारवाद, राहुल गांधी करप्शन के इल्जाम, बेल पे बाहर। rjd, लालू प्रसाद यादव करप्शन पे है, जेल में है, सजा मिल चुकी है, परिवारवाद। समा अखिलेश यादव परिवारवाद, करप्शन, आय से अधिक संपत्ति, तमाम तरह के केस। ममता बनर्जी परिवारवाद, उत्तराधिकारी अभिषेक बनर्जी, केस कितने? अनगिनत। नोटों की गड्डी दो दो हजार की आपने कितनी बार दिखाई है? पांच छठे पे आइए। और कौन आ रहा है? डीएमके, परिवारवाद, करप्शन का इल्जाम लगातार। कौन कौन पार्टीज हैं? लाइन से देख लीजिए, एक ही विचारधारा है भाई साहब, परिवारवाद और करप्शन इनको जोड़ के रखती है। ये किस लिए आना चाहते हैं मिलके? क्योंकि इनको पता है कि अगर मोदी आ गया चौबीस में तो जो भी बची खुची है वो भी ले जाएगा, हम लोग खत्म हो जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे। देश को बांध के रखा है।
ये विविधता वाला देश है, डाइवर्सिटी वाला देश है। इन्होंने देश की डाइवर्सिटी को खत्म करके एक परिवार की बांदी बना के रख दिया पूरे देश को और स्टेट को, और उसी का गुणगान करते हैं, कहते हैं
ठीक।
सौरभ जी
कि मोदी नामा राहुल नामा। अरे राहुल के जाने से तो congress पार्टी खुश हो गई कि राहुल गांधी आठ साल चुनाव नहीं लड़े थे कि congress पार्टी बच जाएगी, ये तो हमारा नुकसान हो गया।
सौरभ जी सौरभ जी सौरभ जी।
अच्छा, आज राहुल गांधी को लेकर के इन्होंने एक नया वीडियो निकाला है, अजय जी ने वो देखा होगा। उस वीडियो में राहुल गांधी को भारतीय जनता पार्टी ने एक विदेशी एजेंट के तौर पर दिखाने की कोशिश की है।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।